अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उज़मा Qayyum, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको डिफरेंट शर्ट्स दिखा रही हूं जो मैंने स्टिच की हैं। ये सिर्फ़ शर्ट्स हैं क्योंकि इनके ट्राउज़र और दुपट्टे कस्टमर के पास हैं। मेरे पास सिर्फ़ शर्ट स्टिचिंग के लिए आई थी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएंगी। ये डिफरेंट फैब्रिक की सारी शर्ट्स हैं और उनको उसकी के अकॉर्डिंग मैंने स्टिच किया है। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो आए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये सबसे पहली जो शर्ट है, ये सिल्क की शर्ट है। इसका ट्राउज़र भी सिल्क का था प्रिंटेड और इसका दुपट्टा ऑर्गेन्जा का था। इसकी नेक लाइन पे जो मैंने पट्टी लगाई है ना, ये इसके ट्राउज़र के फैब्रिक की है। इस पे फ्रंट बैक सारी इसकी प्रिंटेड बनी हुई है, लेकिन इसके सिर्फ फ्रंट पे सीक्वेंस लगे हुए थे। ये नेक लाइन है, नेक लाइन ये चाइनीज़ नेक लाइन मैंने बनाई है और ऊपर से ये लेंथ इसकी टाई की काफ़ी ज़्यादा रख के ऊपर उसकी बो बनाई है। ये बेल्ट जो मैंने ये बनाई है, ये तकरीबन दो इंच चौड़ी मैंने रखी है, लेकिन ये इससे भी ज़्यादा चौड़ी रखी जा सकती है। मेरी कस्टमर का साइज़ बहुत छोटा है, स्लिम है, इसलिए मैंने टू इंचज़ रखी है। ये नीचे जो गला बना हुआ है, इस पे ये सारे प्रिंटेड के ऊपर ही सारे मोती लगे हुए हैं और बारीक वाले तारे लगे हुए हैं। ये नीचे सारा सेंटर में जो आ रहा है बूटी, इसके ऊपर भी सारे वही सीक्वेंस और वो मोती लगे हुए हैं और साइड्स पे ये नेट बना हुआ है। बैक साइड प्रिंटेड है, इस पे कोई वर्क नहीं हुआ हुआ और इसको उसी तरह ये सिंपल, ये बहुत प्यारे उसके कलर लग रहे हैं। दामन पे प्रिंटेड पट्टी है फ्रंट बैक पे। इसके चौक्स मैं दिखाती हूँ आपको। इसके चौक्स पे भी मैंने ये सिल्क की पट्टी लगाई है और नीचे सारी दामन पे भी मैरून कलर की। ये थोड़ा डिफरेंट सा शेड था और यही उसमें से प्लेन अच्छा लग रहा था कलर, उसके साथ मैचिंग ग्रे के साथ। ये इसकी स्लीव्स हैं, स्लीव्स इसकी प्रिंटेड है, आगे बॉर्डर था, बॉर्डर के आगे एक्स्ट्रा करके मैंने वही पट्टी ट्राउज़र की लगाई है। यहाँ पे भी उसकी चौड़ाई दो इंची मैंने रखी है और जितना उसका वो प्रिंटेड बॉर्डर है उतनी ओपन है साइड से शर्ट और आगे ये जो टाई है ये बो बन जाएगी इसकी, तो बड़ी प्यारी इसकी लुक आती है। ये देखें, ये उसको टाई करके ना तो ऐसे बाजू की लुक होगी। ये सर्दियों में पहनने में बहुत अच्छे ये लगते हैं और सिल्क में इसकी लुक बहुत अच्छी आई है।
नेक्स्ट ये शेफून का है फ्रॉक, ग्रीन कलर का है। नेक लाइन इसकी बोट शेप में बनाई है और उसके ऊपर मिरर वाली लेस लगाई है। ऐसा ही एक फ़्रॉक मैं पहले भी आपको दिखा चुकी हूँ, मैरून कलर में मैंने बनाया था। अब ये कलर चेंज है, स्टफ़ सेम वही है। शोल्डर्स पे ये होल बना के लेस लगाई है। ये भी लेस के किनारे पक्के होने थे तो मैंने कहा मैं वीडियो बना लूँ पहले। ये नेक लाइन और नीचे ये सारी इसकी चुनट है। नीचे से फ्रॉक सारा सिंपल है। इसकी लेंथ भी बहुत ज़्यादा थी और फ्लेयर भी बहुत ज़्यादा था। लेंथ इसकी फिफ्टी थ्री थी और इसका फ्लेयर मेरे ख्याल से चार गज था ये नीचे से सारा राउंड। उसको सिंपल रखा गया है। उसके सिर्फ एंड पे सिल्क का फैब्रिक लगा के फोल्ड किया है। ये सारा सेम कलर का। ये रॉ सिल्क थी इसकी पट्टी जो ये मैंने लगाई है। फ्रंट बैक पे सेम उसी तरह सारी पट्टी ये लगाई हुई है। इससे वो कपड़ा लाइट वेट है ना शिफॉन, तो उसको थोड़ी ग्रिप मिल जाती है। तो फ्लेयर भी ज़्यादा था तो फ्रॉक की लुक बहुत प्यारी इससे आ रही थी। इसके नीचे इनर क्योंकि शॉर्ट रखा है, फ्रॉक की लेंथ फुल है लेकिन उसका इनर शॉर्ट था। ये बैक साइड है। बैक साइड पे ये वी बना के तो उसको ओपन रखा है और वहाँ पे डोरी पाइपिंग बना के इसी सेम फैब्रिक की तो वो लगाई है। ये डोरी को डेकोरेट भी उसी कपड़े से ही गोटी लगा के सिल्वर तो ये बनाई है। नीचे से उसकी फ्रॉक की सेम लुक फ्रंट वाली है, चुनर डाली गई है और एंड पे पट्टी वो लगाई गई है। ये इसकी स्लीव्स हैं। स्लीव्स की लेंथ काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि उसको चुनट वाली बनाया है, आगे से फुल फिटिंग में रखी है और उस पर शीशे वाली लेस लगाई है। ये फुल इसकी लुक है बैक से। ये देखें, ये इसकी 52 या 53 इंचेस इसकी लेंथ है और ये इसकी फ्रंट से लुक है। इसके साथ ट्राउज़र और दुपट्टा सेम है। नेक्स्ट ये जेकार्ड का सूट था। इसको मैंने शर्ट को जो उसका बैक था वो सेंटर डिज़ाइन बना हुआ था उसको फ्रंट बना दिया है और फ्रंट वाला हमने सिंपल वाला बैक पे किया है। अब बैक पे वो जो मोटिव आ रहा था उसको हमने इसके ऊपर वाली साइड पे नेक लाइन पे कर दिया है और वहाँ पे ये गोल्डन कलर की लेस लगा दी है, ऊपर से बूट नेक लाइन रखी है और नीचे उसका जो सेंटर पार्ट था उसी सी सीक्वेंस में हमने उसको नीचे तक ले आए हैं।
ये देखिए सेंटर पार्ट इसका उसी तरह वो फ्राक की चुनट में नीचे कर दिया है और एंड पे सारा बॉर्डर है और नीचे उसके जरी आर्गेंजा की गोल्डन पाइपिंग की है। अब मैं आपको इसकी बैक साइड दिखाती हूँ। बैक साइड इसकी बिल्कुल सिंपल है और वो चुनट बस डाली गई है सारी और नीचे उसके बॉर्डर आ रहा है और बॉर्डर के एंड पे जरी ऑर्गेन्जा पाइपिंग जैसे फ्रंट पे है उसी तरह बैक पे भी सारी पाइपिंग की है। अब मैं आपको इसकी स्लीव्स दिखाती हूँ। स्लीव्स इसकी सीधा वो प्रिंट था और आगे बॉर्डर था, उसको थोड़ा ब्रेक करने के लिए मैंने ये स्लीव्स पे दो पिंटक्स डाले हैं और फिर जो नेकलाइन पे लेस है वही लेस लगाई है, फिर दो पिंटक्स हैं और आगे ज़री ऑर्गेन्जा पाइपिंग और लेस लगाई है। ये काम वाली शर्ट है, ऑर्गेन्जा पे है। इसका इनर साथ ही स्टिच किया है। इसका गला काफ़ी डीप था तो हमने उसको नहीं, ऊपर छोटा सा बस गला बना दिया, उसको उसी तरह रहने दिया है। नीचे ये सारी बूटी बनी हुई है और दामन पे भी इसके काफ़ी हैवी काम बना हुआ था, उसको हमने कट वर्क में बनाया है। नीचे उसके उसका जामावार का कपड़ा लगा के, ये इसका ट्राउज़र था, ट्राउज़र का वही कपड़ा जामावार का लगा के तो राउंड शेप सारी बनाई है। बैक बैक साइड इसकी सिंपल है, उसको उसी तरह प्लेन रखा गया है। बैक पे भी उसी तरह जामावार की पट्टी लगा के तो उसकी तरपाई की है बस। स्लीव्स इसकी बिल्कुल सिंपल थी, उन पे कोई वर्क नहीं था, तो ये दुपट्टे पे इसके लेस लगी थी, उसी लेस को हमने स्लीव्स पे एक जितना डिस्टेंस रख के तीन लाइंस दे दी हैं और आगे वही जामावार का पीस लगाया है। नेक्स्ट ये नेट पे तारी का सारा काम हुआ हुआ है। ये पिंक कलर पे वाइट सारी तारी लगी हुई थी छोटी वाली, उसका सारा काम हुआ हुआ है। और ये सिंपल स्टिच की है, इसके दामन पे लेस लगाई थी इसके दुपट्टे के शेड की, इसकी लेस को दुपट्टे के साथ मैच किया हुआ है। ये दामन पे फ्रंट पे बस लगी है और स्लीव्स पे, और ये सारे पत्ते से बने हुए हैं इसके दामन पे। और काफ़ी प्यारी ये शर्ट बहुत डिसेंट सी लग रही थी, मैंने कहा ये भी चलें आपको दिखाते हैं। इस स्टिच सिंपल हुई थी, सिंपल इसकी नेक लाइन थी, स्लीव्स पे भी वही लेस है बस। फ्रंट इसका काफ़ी हैवी ये बना हुआ था और ये अपने कलर्स की वजह से ज़्यादा अच्छी लग रही थी शर्ट।
ये फ्रंट है, ये इसकी बैक साइड है। बैक साइड पे भी ये जस्ट बूटी थी सारी, बहुत डिसेंट सी लुक आ रही थी इस शर्ट की। लास्ट ये हमारे पास ब्राउन कलर में शर्ट है, ये जॉर्जेट पे है और इसके ऊपर मैट में सारी ये सितारी थी, बिल्कुल बारीक सी लगी हुई। गोल्डन जो है ये मैट शेड था और बीच में ये ब्लैक उसमें सीक्वेंस थे और इसकी लेंथ में ये नीचे सारी ना बहुत प्यारी ये लेस थी, थोड़ी लेंथ में ज़्यादा थी, ब्लैक कलर में वो ऐड की है। उसको नीचे पाइपिंग गोल्डन कलर की पट्टी लगा के उसके साथ लगाया है। ये लेस की वजह से इसकी शर्ट की लुक बहुत प्यारी लग रही थी। बारीक जो गोल मोती होते हैं ये उनकी लेस बनी हुई है। बैक साइड पे एक बूटी गोल्डन एक ब्लैक है। इस तरह सारा स्प्रे है इस पे और बैक पे दामन पे भी वही लेस लगाई है जो फ्रंट पे है। ये इसकी स्लीव्स हैं, स्लीव्स पे भी लेस लगाई है और आगे वो शर्ट की पट्टी काट के लगाई है। Thanks for watching me. अल्लाह हाफिज़।